वेलकम फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे Envelop Tool के बारे में। Envelop Tool हमें मिलेगा ड्रॉप शेडो टूल के नीचे ही Envelop Tool. इसके लिए हमें टेक्स्ट को यूज़ करना होगा। साथ ही साथ में मैं यहाँ से एक शेप और बना लेता हूँ ड्राइंग का, पॉलीगॉन सिक्स एजेस, और शेप बनाते हैं लाइक दिस। थोड़ा सा इसको छोटा करेंगे, एक भोंपू टाइप का जो है मुझे बनाना है। Two line, two point line की हेल्प से मैं एज टू एज ये ड्रॉ कर देता हूँ। यहाँ पे मुझे सेगमेंट इसका रिमूव करना है, तो वर्चुअल सेगमेंट टूल की हेल्प से जो एक्स्ट्रा एज है इसको मैं यहाँ से ऐसे रिमूव कर देता हूँ, या फिर ये जो लाइन है इस लाइन को मैं यहाँ से हटा देता हूँ कुछ इस तरह से। कलर देना चाहें कलर दे सकते हैं, डार्क कलर या लाइट कलर इधर और डार्क कलर बैक साइड में। थोड़ा यहाँ segment tool fill, smart fill tool use करते हुए एक ऑब्जेक्ट बनाएंगे। आउटलाइन इसलिए आ रही है क्योंकि यहाँ पर हमने फिल ऑप्शन नो कर रखा है, तो स्पेसिफाई करेंगे, आउटलाइन नो करेंगे, जिससे कि जो कलर हम डिफाइन करना चाह रहे हैं वो यहाँ पर हम इसको ऐसे स्मार्ट फिल टूल की हेल्प से बना सकते हैं। दूसरा मैं आ, इसका हैंडल बनाता हूँ। इसका मैं कैसे यूज़ करेंगे अभी बताएंगे। इसको इस एनवेलप में किस तरह से कन्वर्ट करेंगे लेंगे काम में। ये मैंने लिया, इसको थोड़ा नीचे की तरफ ले लेते हैं। स्ट्रेच प्लस, इसकी जगह मैं कंटूर भी यूज़ कर सकता हूँ, जो अभी मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया है। कंटूर काम आता है डुप्लीकेट करने के लिए। सिर्फ दो स्टेप ही डुप्लीकेट करता हूँ यहाँ से, ओनली वन, ज़ीरो पॉइंट वन का स्पेसिंग या zero point one point five थोड़ा स्पेस करने के लिए मैं इसको ये ऐसे ले लेता हूँ और यहाँ से बढ़ा देता हूँ। पाँच की जगह दो कर लेता हूँ इसको। आउटलाइन कलर ब्लैक शो कर लेते हैं यहाँ से। ब्रेक अपार्ट करेंगे कंटूर को, ब्रेक कंटूर अपार्ट, इन दोनों को आपस में ट्रिम करेंगे। देखिए मैं इसलिए बना रहा हूँ, इसमें सारे कमांड रिपीट हो रहे हैं। अब इसको स्मार्ट फिल ऑब्जेक्ट के साथ में मर्ज करेंगे। ये हैंडल बनाने के लिए हमने इसको कंटूर यूज़ किया, हमने इसमें जो है ट्रिम कमांड यूज़ किया है। अब इसको हम वेल्ड कमांड की हेल्प से इसको पूरा एक जोड़ के एक बना लेंगे। यह हमने एक भोंपू बनाया है की हेल्प से। अब इसको हम यूज़ करेंगे, जैसे डिज़ाइन में हमें ज़रूरत पड़ती है कई बार ऐसे टेक्स्ट की, तो आ, हिंदी में टाइप कर सकते हैं सुनो सुनो सुनो, या फिर आ, सेल, ऐसा कुछ कोई भी वर्ड लिख सकते हैं। मैं जैसे हिंदी, हिंदी का फ़ॉन्ट देखता हूँ, अगर हिंदी का फ़ॉन्ट हो तो मैं इसको बहुत ही तरीके से इसको मैं कर सकता हूँ टाइप। हिंदी फ़ॉन्ट है, ओके, ये हमारे पास एक ही फ़ॉन्ट है, चलो कोई बात नहीं, इसी को यूज़ करते हैं। ये जैसा हमने टाइप किया, इसको मुझे ऐसे शो कराना है टेक्स्ट को। पैम्पलेट का डिज़ाइन अगर हम कर रहे हैं मान लीजिए, तो उसको ऐसे शो कराना है कि भाई ये इसी में से निकलती हुई वॉल्यूम हमें दिखानी है। तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे Envelop Tool. Envelop Tool में सबसे पहला तो है बेजियर फ्री हैंड, कहीं से भी ऐसे कैसे भी करके आप इसको फ्री हैंडली कर सकते हो। लेकिन जो इसका मेन वो जो है स्टेप स्ट्रेट लाइन, यहाँ से इसको ऐसे बड़ा इस तरह से पर्सपेक्टिव टाइप दिखाना हो तो वो हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। ऑल्ट के साथ में दोनों कॉर्नर करेगा ये, ये ऑल्ट लिया और इसको मैंने कर्व शेप में करेगा। यहाँ से मैंने इसको ऐसे सुनो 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 या ध्यान से सुनो, ऐसा कुछ अगर मुझे डिज़ाइन करके दिखाना हो तो वो मैं इस Envelop Tool की हेल्प से बहुत ही आसानी से कर सकता हूँ। ठीक है, अब इसी तरह से अगर जैसे पुराना लोगो आपने देखा होगा बजाज कंपनी का, तो ये बजाज कंपनी का लोगो अगर वैसा ही अगर आपको बनाना है तो ठीक इसी तरह से पॉलीगॉन की हेल्प से आप ये चीज़ बना सकते हो। कंट्रोल क्यू करेंगे, पॉलीगॉन के ये एजेस को हटाएंगे यहाँ से, और फिर इस टेक्स्ट को हम कॉपी करेंगे इस Envelop Tool से। तो Envelop Tool लेंगे, टेक्स्ट को सेलेक्ट करते हुए Envelop Tool लेंगे, टेक्स्ट को create envelope from. Create envelope from का मतलब होता है कि इस टेक्स्ट में एनवेलप वैसा यूज हो जाए जैसा हम ऑब्जेक्ट बता रहे हैं। तो मैं यहाँ से ऑब्जेक्ट बता देता हूँ इसको पॉलीगॉन, कि भी जैसा पॉलीगॉन दिख रहा है वैसा ही टेक्स्ट हो जाए। देखिए हो गया। बीच के एजेस मैंने हटाए इसीलिए थे कि वो मिनिमम एजेस पर ज़्यादा मैक्सिमम प्रोडक्टिविटी आती है उसकी। और ये हमने एक लोगो पुराना जो बजाज का था, आजकल तो नया लोगो है, इस लोगो से काम नहीं चलने वाला, लेकिन फिर भी अगर हम वैसा अगर कोई लोगो बनाना चाहें तो इसकी हेल्प से बना सकते हैं Envelop Tool की हेल्प से। तो यहाँ अंदर कलर कुछ भी दे दीजिए, यहाँ कलर डिफरेंट कर लीजिए। ये हो गया Envelop Tool का रोल। एनवेलप इसमें है free hand envelope, straight envelope, single curve envelope and single arc, double arc. देखिए मैं इसको टेक्स्ट लिखता हूँ, ये टेक्स्ट लिखा हुआ ही है, जैसे सेलेक्ट किया, पहला है फ्री हैंड, कहीं से भी आप इसको बेजियर कर्व जो आता है, कर्व टूल की तो शेप जो आ रहा है उससे हम कैसा भी शेप दे सकते हैं। फिर है एनवेलप में नेक्स्ट कि स्ट्रेट एनवेलप का रोल, जैसा मैंने अभी ये बताया, पर्सपेक्टिव दिखाना हो तो स्ट्रेट Envelop Tool यूज़ कर सकते हैं यहाँ से। ये स्ट्रेट एनवेलप, ये देखिए पर्सपेक्टिव हो जाएगा। ठीक इसी तरह से नेक्स्ट है कर्व, तो ऐसे राउंडेड दिखाना है, दोनों लाइनें ऊपर से नीचे वाली जो दोनों लाइनें एक साथ करनी है तो कंट्रोल के साथ में हम इसको ड्रैग करेंगे। सिंगल आर्क टूल, तो सिंगल आर्क में ऐसे राउंडेड में नाम लिखना हो, कोई स्कूल का नाम लिखना हो या ऐसा राउंड शेप में कोई भी अगर शो करना हो तो वो हम यहाँ से Envelop Tool से, इसमें Envelop Tool में सिंगल आर्क मोड से कर सकते हैं। फिर अगर हम करना है double arc mode, double arc mode में क्या करता है, ऐसे लहराता हुआ एक रिबन टाइप बन जाएगा। इस तरह से टेक्स्ट को हम डबल आर्क मोड में ऐसे शो करा सकते हैं। तो ये अलग-अलग इसके एनवेलप के मोड हैं, जैसा कि free hand, straight, single arc and double arc. इसको लाइंस को हम पुट्टी रखेंगे और कीप लाइंस टुगेदर रखेंगे। यही एनवेलप किसी और टेक्स्ट में अगर हमें कॉपी करना हो तो कॉपी एनवेलप इफेक्ट, इस एनवेलप इफेक्ट में मैं ये कॉपी करना चाहता हूँ, ये इस टेक्स्ट में ये इफेक्ट कॉपी करना चाहता हूँ, ये वाला सेकंड वाला। तो यहाँ पे ऑप्शन है कॉपी कमांड दे रखा है, कॉपी एनवेलप प्रॉपर्टीज। एनवेलप की प्रॉपर्टीज वैसी की वैसी यहाँ कॉपी हो जाएगी। और वो जो था शेप, शेप में अगर करना है तो जैसे मान लीजिए हमारे पास ये शेप है सिक्स एजेस का, तो हमें मिनिमम एजेस करने होंगे। कंट्रोल क्यू करते हुए इनके नोड को हटाएंगे, एक्स्ट्रा नोड हटाएंगे, मिनिमम नोड्स में मैक्सिमम इसका रोल है। तो अब यहाँ पे कुछ भी लिख दीजिए, क्यूब टेक मान लीजिए मैंने ये टाइप किया, तो इन सभी कैरेक्टर्स को इस ऑब्जेक्ट के जैसा ही बना देगा। इसे इसका Envelop Tool का रोल है। Create envelope from selected object, जो ऑब्जेक्ट मैं बता रहा हूँ वैसा ही इसको कर देगा। अब जरूरी नहीं कि ये पॉलीगॉन ही शेप हो, आपके पास दूसरा कोई भी शेप हो सकता है। मैं इसको पॉलीगॉन के अंदर बेहतर तरीके से बता सकता हूँ। और भी अगर कोई दूसरा शेप हमारे पास हो तो वैसा हम ले सकते हैं। बेसिक शेप में जाकर के कॉमन शेप्स में से हम कोई भी, जैसे लेट्स से ये ले लिया मैंने, तो अब टेक्स्ट भी इसी तरह से करना है तो इसको कंट्रोल क्यू करेंगे, नॉर्मल ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट करेंगे और इस टेक्स्ट को मुझे ऐसा फ्लाई करते हुए दिखाना है, क्यूब टेक, इस टेक्स्ट को मुझे इसी तरह से दिखाना है। तो सेलेक्ट करेंगे envelope tool, create envelope from, envelope from this object, तो ये टेक्स्ट भी वैसा ही हाइट विड्थ का और वैसा ही वे का हो जाएगा। छोटा बड़ा करके आप इसको इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। ये है इस टूल का रोल। अब आप इसको एज ए फ्लैग यूज़ कीजिए, एज ए डिज़ाइन में आप जैसे जहाँ पे फ्लायर करते हुए दिखाना चाहते हैं वैसे यूज़ कीजिए। ये आप पर निर्भर करता है कि आप डिज़ाइन में इसको कहाँ यूज़ करते हैं। ये रोल है Envelop Tool का। इस तरह से हम वेरियस स्ट्रेट एनवेलप्स, ये जैसे स्ट्रेट एनवेलप दिया, डबल आर्क दिया, सिंगल आर्क में जैसे करना है तो सिंगल आर्क भी हम कर सकते हैं। इसको हम नन करना है, इसको इफेक्ट करना है नन, तो यहाँ से नन कर देंगे। इसको हम कॉपी Envelop Tool ऐसा पूरा जैसे मैंने टाइप किया है इस तरह से इसको राउंड शेप करना है तो envelope tool, single arc mode and control के साथ में दोनों लाइनें लेंगे। अगर कंट्रोल के साथ में नहीं लेते हैं तो सिंगल लाइन ऐसे जाएगा, कंट्रोल के साथ में डबल लाइन एक साथ ये जाएगा और ये Envelop Tool की प्रॉपर्टीज हो जाती हैं इस तरह से। तो ये है Envelop Tool के थ्रू शेप।